Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
अस्सलाम वालेकुम, hello and welcome back to our YouTube channel Smart Tutor. तो आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे रिसोर्स प्लानिंग के बारे में। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो इसमें अपलोड किया है जिसमें हमने रिसोर्सेज के बारे में पढ़ा था और उनकी टाइप्स के बारे में पढ़ा था। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो आप वहां से इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए गाइस, आज के इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है resource planning. So resource planning एक वाइडली एक्सेप्टेड स्ट्रैटेजी है किस चीज़ के लिए? For the judicious use of resources के लिए। इंडिया की अगर हम बात करेंगे तो इंडिया में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है in the availability of resources में। यानी कि इंडिया जो है, इंडिया में कुछ एरियाज ऐसे हैं जो कि रिच इन है, किसमें? एक टाइप ऑफ मिनरल में, लेकिन वही जो एरिया है वो लैक लैक करता है बाकी मिनरल्स में। इसी तरह किसी दूसरे एरिया में कोई दूसरा मिनरल पाया जाता है और बाकी मिनरल्स जो हैं वो वहाँ पे पाए नहीं जाते हैं। कुछ एरियाज़ ऐसे भी है जहाँ पे प्लेंटी ऑफ Resources पाए जाते हैं और कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे बिल्कुल भी कोई रिसोर्स पाया नहीं जाता है। फॉर एग्जांपल जो हमारे स्टेट्स हैं जैसे कि झारखंड है, छत्तीसगढ़ है या एमपी है, वहाँ पे क्या है, ये जो स्टेट्स हैं ये रिच इन है किस चीज़ में, कि यहाँ पे बहुत सारे मिनरल्स और कोल डिपॉजिट्स भी पाए जाते हैं। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे अबंडेंट वाटर Resources है, लेकिन वो लैक करता है किस में, इंफ्रास्ट्रक्चरल Development में। तो जो स्टेट्स हैं जैसे कि राजस्थान है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सोलर एनर्जी होती है, लेकिन यहाँ पे वाटर Resources बहुत कम होते हैं। यानी कि अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग Resources होते हैं, कहीं पे बहुत ज़्यादा Resources होते हैं और कहीं पे बहुत कम होते हैं, और कहीं पे एक किस्म का रिसोर्स पाया जाता है और कहीं पे कोई दूसरा रिसोर्स पाया जाता है। So keeping these things in mind, हमारे पास क्या होना चाहिए? हमारे पास रीजनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे या नेशनल लेवल पे या हमारे जो लोकल लेवल है वहाँ पे क्या होना चाहिए? There should be a balanced resource planning. अब हम देखेंगे कि इंडिया में रिसोर्स प्लानिंग कैसे की जाती है। So let's move to the topic resource planning in India.
सो इंडिया में रिसोर्स प्लानिंग के तीन स्टेप्स हैं, यानी कि थ्री स्टेप्स में इंडिया की जो रिसोर्स प्लानिंग है वो की जाती है। तो फर्स्ट स्टेप है, तो फर्स्ट स्टेप ये है कि अगर इंडिया में कहीं पे या किसी भी स्टेट में कोई मिनरल निकलता है तो पहला स्टेप यही है कि हम मिनरल्स को आइडेंटिफाई करें कि किस स्टेट में प्रेजेंट है और कौन सा मिनरल प्रेजेंट है। ये हमारा फर्स्ट स्टेप होता है, पहले इनको आइडेंटिफाई करना होता है। तो दूसरा स्टेप जो है वो ये है कि हमने रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई तो कर लिया है, अब हमें प्लानिंग करनी है कि ये रिसोर्सेज हम इस एरिया से एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे। और जो थर्ड स्टेप है वो ये है कि हमने पहले रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई किया, फिर उसकी प्लानिंग की, इसके बाद इन रिसोर्सेज से ओवरऑल डेवलपमेंट कैसे होगा हमारी कंट्री में। तो ये क्या है, ये स्टेप्स है। तो पहला स्टेप ये था कि हम आइडेंटिफाई करें मिनरल्स को। नंबर सेकंड स्टेप ये है कि उनकी प्लानिंग की जाती है। और नंबर थर्ड में हम इनको क्या करते हैं, उनका हम देखते हैं कि कैसे उन चीज़ों से, उन रिसोर्सेज से ओवरऑल डेवलपमेंट होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हम उस एरिया की सर्वेइंग करते हैं, जिस एरिया में कोई भी मिनरल प्रेजेंट होगा तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे हमें सर्वेइंग करनी पड़ती है, मैपिंग करनी पड़ती है, ताकि हमें ये पता चले कि इस एरिया में जो मिनरल्स हैं उस उनकी क्वालिटी क्या है या वो किस क्वांटिटी में प्रेजेंट है। तो स्टेप टू में हम क्या करेंगे, हम प्लानिंग करेंगे कि किस टेक्नोलॉजी से इन मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करेंगे, कौन सी टेक्नोलॉजी हमें यूज़ होगी, किन स्किल्स के लोग हमें चाहिए इन रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, और कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं जो हमें सेटअप करने हैं ताकि हम इन रिसोर्सेज की अच्छी तरह से प्लानिंग कर सकें। स्टेप थ्री में हम मैच करते हैं कि हमारे जो रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान्स हैं इनको हम मैच करते हैं किसके साथ, with the overall national development plans, यानी कि जो हमारे नेशनल डेवलपमेंट प्लान्स है इन प्लान्स के साथ इनको मैच करना होता है। अब अगर हम बात करेंगे डेवलपमेंट की, तो सिर्फ रिसोर्सेज के होने से ही डेवलपमेंट नहीं होती है। अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डेवलपमेंट के लिए, बल्कि हमारे पास अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी और अप्रोप्रिएट इंस्टीट्यूशंस भी होनी चाहिए। कुछ कंट्रीज़ ऐसी है जहां पे रिसोर्सेज तो प्रेजेंट है बट वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, और कुछ कंट्रीज़ ऐसी है जहां पे बहुत कम रिसोर्सेज हैं लेकिन इकोनॉमिकली डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। फॉर एग्जांपल अगर अफ्रीका की बात करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे मिनरल्स आपको मिलेंगे, for example gold, silver, diamond, petroleum.
ये सारी आप चीज़ें आप आप लोगों को वहाँ पे मिलेंगी। तो पुराने ज़माने में क्या हुआ, पुराने ज़माने में उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं थी और यूरोपियंस वहाँ पे पहुँच गए अपनी टेक्नोलॉजी लेके और वहाँ से सारे Resources एक्सट्रैक्ट कर गए। इसका मतलब ये है कि रिसोर्स Resources होने के अलावा हमारे पास टेक्नोलॉजी भी होनी चाहिए ताकि हम Resources को एक्सट्रैक्ट कर सकें। अगर हमारे पास Resources हैं बट टेक्नोलॉजी नहीं है तो हम कोई भी Development नहीं कर सकते। इनफैक्ट ह्यूमन Resources भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ओवरऑल Development के लिए। तो बढ़ते हैं एक और टॉपिक की तरफ जिसका नाम है कंजर्वेशन ऑफ Resources। हमने अभी तक ये पढ़ा कि कोई भी जो डेवलपमेंटल एक्टिविटी होती है उसके लिए Resources का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्या हुआ कि Development के लिए हमने उन Resources का बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, यानी कि हमने ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया है, जिसकी वजह से बहुत सारे environmental and socio economical problems जो हैं वो क्रिएट हो गई है। इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए Resources की जो कंजर्वेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है at various levels. For example Gandhi ji ने एक बार कहा था कि there is enough for everybody's need and not for anybody's greed. तो उसने ग्रीडी और सेल्फिश लोगों को इन Resources के ओवर एक्सप्लॉयटेशन का जिम्मेदार ठहराया है, जिनकी वजह से ये जो हमारे Resources हैं वो डिप्लीट हो रहे हैं। Let's move to the another topic that is called the land Resources. आप सबको पता है कि हम लैंड पे रहते हैं और हम लैंड पे रहने के साथ-साथ बहुत सारी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म करते हैं और हम अलग-अलग तरीकों से इस लैंड को यूज़ करते हैं। इसलिए जो लैंड है वो एक इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है जिसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। आपको पता ही है कि लैंड ही एक ऐसी चीज़ है जो सपोर्ट करता है नेचुरल वेजिटेशन को, वाइल्ड लाइफ को, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को, या जो हमारे ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन सिस्टम्स है उनको भी यही जो लैंड है वो सपोर्ट करता है। लैंड एक ऐसी चीज़ है जिसको हम एक्सपेंड नहीं कर सकते, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम इस अवेलेबल लैंड को यूज़ करें with careful planning. As you know कि इंडिया की लैंड पे वैरायटी ऑफ रिलीफ फीचर्स पाए जाते हैं, जैसे कि माउंटेन्स हैं, प्लेट्यूज हैं, प्लेन्स हैं, आइलैंड्स हैं, जिनके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ा है। अगर आपको वो वीडियो देख जिनके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ा है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आई के बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मैंने डाल दी है, आप वहाँ पे भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि अबाउट 43% जो लैंड है इंडिया का वो प्लेन एरियाज ने कवर किया है, जहाँ पे लोग यानी कि इन्हीं 43% में लोग क्या कर सकते हैं, वो अपना एग्रीकल्चर कर सकते हैं या फार्मिंग कर सकते हैं या अपने इंडस्ट्रीज़ वगैरह जो है वो सेटअप कर सकते हैं। अगर हम माउंटेन्स की बात करेंगे तो माउंटेन्स ने तकरीबन 30% of the total surface area of the country cover किया है और इन्हीं माउंटेन्स से कुछ पेरिनियल रिवर्स फ्लो होते हैं जिनकी वजह से लो लाइंग एरियाज में वाटर की अवेलेबिलिटी सालों साल रहती है। अब जो 27% एरिया है वो प्लेटू रीजन आता है, जिनमें rich reserves of minerals, fossil fuels and forests होते हैं। तो बढ़ते हैं एक और टॉपिक की तरफ, land utilization. Land resources are used for the following purposes, यानी कि हम लैंड को कहाँ कहाँ पे यूटिलाइज करते हैं या हम किस किस फॉर्म में इस लैंड को यूटिलाइज करते हैं। उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे फॉरेस्ट्स की। तो ज़मीन का कुछ हिस्सा हमारे फॉरेस्ट्स ने कवर किया है, यानी कि ये वो एरिया होता है जहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ फॉरेस्ट्स को देखोगे। नंबर नेक्स्ट जो होता है, नंबर सेकंड जो होता है वो होता है land not available for cultivation. अब हमारी ज़मीन का कुछ हिस्सा ऐसा भी होता है जहाँ पे हम कल्टीवेशन कर ही नहीं सकते हैं, यानी कि कुछ लैंड ऐसी होती है जो बैरन होती है या वेस्ट लैंड होती है। इन अदर वर्ड्स हम इसको बंजर ज़मीन भी कहते हैं। और जो दूसरा टाइप ऑफ लैंड है, जैसे कि वो लैंड जहाँ पे हमने रोड्स बनाए हैं, रेलवेज बनाए हैं या बिल्डिंग्स बनाए हैं, अपने फैक्ट्रीज बनाए हैं, वो लैंड भी किसके अंडर आता है? वो लैंड भी इसी के अंडर आता है कि जहाँ पे हम कोई भी कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं। तो थर्ड टाइप इसका है अदर अनकल्टिवेटेड लैंड, यानी कि जिसमें, आ, एक्सक्लूडिंग फैलो लैंड है, यानी कि फैलो लैंड हम उस लैंड को कहते हैं जो हमने अनकल्टिवेटेड छोड़ दी है फॉर सम टाइम, ताकि जो इस ज़मीन में न्यूट्रिएंट लॉस होता है वो रिगेन हो जाए और सॉइल जो है वो फिर से फर्टाइल हो जाए। तो इसमें क्या-क्या आता है? Permanent pastures and grazing land आता है। इस टाइप में भी हम लैंड को यूटिलाइज नहीं करते हैं, जैसे कि जो हमारे पास्चर्स होते हैं या ग्रेजिंग लैंड होती है जहाँ पे हम अपने एनिमल्स को चराने के लिए जा, ले जाते हैं, तो इस लैंड को भी हम कल्टीवेशन के अंडर नहीं ला सकते हैं। इसी तरह एक और टाइप है हमारे पास जहाँ पे हम कल्टीवेशन नहीं करते हैं, जैसे कि लैंड अंडर ट्री क्रॉप्स हैं या ग्रूव्स हैं एटसेट्रा।
थर्ड टाइप जो है वो है कल्चरेबल वेस्ट लैंड, जिसको हम तकरीबन पाँच साल के लिए अनकल्टिवेटेड छोड़ते हैं। तो फोर्थ जो हमारा टाइप आता है वो होता है फैलो लैंड। फैलो लैंड मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बोला है कि फैलो लैंड किसको कहते हैं। ये लैंड ऐसी होती है जहाँ पे कल्टीवेशन की जा सकती है लेकिन इसको अनकल्टिवेटेड छोड़ दिया जाता है फॉर सम टाइम। इसमें हमारे पास दो टाइप्स ऑफ फैलो लैंड्स हैं। एक को हम बोलते हैं करंट फैलो, यानी कि left without cultivation for one और less than one agriculture year, यानी कि जो एक साल या एक साल से कम खाली छोड़ दिया जाए उसको करंट फैलो कहा जाता है। अब दूसरा टाइप इसी का है अदर देन करंट फैलो, जिसमें हम ये कहते हैं कि ये ऐसी लैंड होती है that is left uncultivated for past one to five agriculture years, यानी कि ज़मीन का वो हिस्सा है जो एक से पाँच साल तक खाली छोड़ दिया जाए, इसको हम अदर देन करंट फैलो की कैटेगरी में रखते हैं। उसके बाद आता है हमारा net sown area, land sown at least once in a year. अब वो एरिया हमारे लैंड का जहां पे हम कल्टीवेशन करते हैं इसको हम नेट सोवन एरिया कहते हैं। ये नेट सोवन एरिया वो एरिया होता है हमारी लैंड का जहां पे हम कम से कम एक बार एक साल में ज़रूर कल्टीवेशन करते हैं। इसमें एक और टर्म आती है ग्रास क्रॉप्ड एरिया। ये ग्रास क्रॉप्ड एरिया एक ऐसा एरिया होता है जिसमें एक साल में एक से ज़्यादा बार कल्टीवेशन किया जाता है plus the net sown area. इन दोनों को मिला के हम कहते हैं grass cropped area. I hope कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर फिर भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। We will try our best to make you understand each and everything. So thanks a lot. अल्लाह हाफिज़।